टेबल देख लेते हैं जी। अब आपकी ग्रुप ए में ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान, न्यूजीलैंड, इंडिया और श्रीलंका। तो आप तो बोल रहे थे न्यूजीलैंड से अच्छी हो गई है नेट रन रेट,
न्यूजीलैंड का बराबर हो गया देखिए।
घंटा हो गई है नेट रन रेट
नहीं
नहीं नहीं, अभी भी हम
अच्छी।
साठ रन से वो हमसे जीते
बहुत पीछे हैं,
अरे तो अब हम तो उनसे माइनस वन पॉइंट टू वन नीचे हैं ना
थे साठ रन से वो आज हार गए। हाँ हाँ नीचे
बहुत कम है हम उनसे अभी,
अभी, बहुत ही नीचे हैं अभी।
ही है बहुत नीचे है।
बहुत कम है उनसे।
तो श्रीलंका को अभी आपको बड़े मार्जिन से कल हराना है, फिर होप करना है कि न्यूजीलैंड भी हारे, न्यूजीलैंड हार जाएगी तो पाकिस्तान भी थ्रू हो सकती है।
हम्म पाकिस्तान
बहुत मुश्किल है आपके लिए यार, बहुत मुश्किल है आपके।
आप
आपको एक ही हाल में आप जा सकते हो,
तीनों जीतना पड़ेगा।
सारे में जीते।
ऑस्ट्रेलिया को हरा दो आप, पाकिस्तान को हरा चुके हो, श्रीलंका को कल हरा सकते हो, मोस्ट प्रॉब्ली हराना चाहिए आपको क्योंकि श्रीलंका तो पाकिस्तान से भी हार गई।
हम्म
लेकिन ऑस्ट्रेलिया वाला गेम अगर आप जीत गए ना, तब आपका बेस्ट चांस है जाने का।
हम्म।
क्या जीत पाओगे?
अच्छा बाय the way अगर आप देखो ना
और चांस भी है, और साथ साथ आप ये भी देख भी है
नीचे England, West Indies, South Africa.
point पता है अब आपको ना मैच सिर्फ़ जीतना है। अगर आप श्रीलंका को अच्छे मार्जिन से आपको सबसे पहले तो अपनी नेट रन पॉजिटिव में लानी लानी है।
हम्म
उसके बाद देखो कि अब देखो न्यूजीलैंड है उनका मैच बचा है अब किससे? पाकिस्तान से। शायद वो जीत जाएँगे वो वाला मैच।
हम्म
उनकी नेट रन रेट जो है वो हल्की सी अब देखना पड़ेगा कितने मार्जिन से जीतते हैं लेकिन हल्की सी पॉजिटिव आएगी।
यार ये जॉगर्स पार्क में जाके बूढ़ों को ड्रॉप किक मारने वाला आदमी ये हिमायती बन रहा है इंडियन टीम का।
जी।
क्या इंडियन टीम बाकी ऑस्ट्रेलिया को हरा सकती है?
क्यों नहीं बन, अरे हराए या ना हराए, क्यों ना बनो हिमायती।
देखिए अपने दिल पर हरा तो कोई भी सकता है लेकिन हाँ जैसी ऑस्ट्रेलियन टीम खेल रही है और जैसा उनका रहता है हमेशा से combination
देखिए ऑस्ट्रेलियन टीम को अभी तक किसी ने
आपका बूढ़ों से दुश्मनी क्या है
very
नहीं हराया,
भाई, ये बताइए
डिफ़िकल्ट वेरी डिफ़िकल्ट
किसी किसी ने नहीं हराया अभी तक ऑस्ट्रेलियन टीम को या सीएम है,
जी। नहीं नहीं, ऑस्ट्रेलिया को हरा सकते हैं, क्यों नहीं हरा सकते?
आपको अगेंस्ट आपको अगेंस्ट द टाइड जाना पड़ेगा
पर हम हराएँगे और
हम्म
नारियल फोड़ेंगे।
लहर के अगेंस्ट जाना पड़ेगा हराने के लिए।
देखिए श्री गणेशाय नमः, वो जो उनकी हार है ना, मैं आपको बता दूं, हमेशा हमारे दिग्गज खिलाड़ियों ने यही कहा है कि अगर आपको टूर्नामेंट जीतना है, चैंपियनशिप जीतना है, आपको ऑस्ट्रेलिया को हराना पड़ेगा।
हाँ।
अगर इंडिया ऑस्ट्रेलिया को हराती है, कोई दूसरी टीम नहीं है जो सामने आके खड़ी हो जाए। फिर
नहीं वो बात ठीक है मान ली दुबे जी आपकी परंतु हवा में नहीं हराते ना खेल कर हराना पड़ता है।
नहीं हराएँगे, खेल के हराएँगे, अरे बिल्कुल खेल के हराएँगे जी।
जिस तरीके से जिस तरीके से देखो आज वो बार बार आपने एक चीज़ देखी होगी शारजा शारजा की वो बात कर रहे हैं। शारजा पे भाई बॉल आपका टर्न होती है स्पिन होती है ग्रिप होती है स्पिनर्स के लिए हेल्प रहती है।
शारजा स्लो ट्रैक है, पता है, लो स्कोरिंग टोटल्स बनता है,
स्लो ट्रैक है वहाँ पर भी उन्होंने एक सौ उनचास बनाया आज वन फोर्टी नाइन ऑस्ट्रेलिया ने।
तारीफ है उनकी।
सो, ठीक है मैं बात मानता हूँ देखिए मैं भी चाहता हूँ हराए इंडियन टीम उनको हराए हरमनप्रीत कौर की टीम उनको हराए हमारे कप्तान साहिबा की लेकिन बहुत डिफ़िकल्ट जॉब है बहुत डिफ़िकल्ट जॉब
नहीं देखिए हमारे देखिए हमारे अगेंस्ट क्या जा रहा है आपको पता है, शारजा में ही
भाई एक बार उसके इसके ऊपर भी बता देते हैं आपको कि क्या हो रहा है।
बहुत डिफ़िकल्ट
अब हमारी टीम आपको पता है वर्ल्ड वर्ल्ड कप चल रहा है T20 वुमेन्स, ठीक है। हमने पहला मैच खेला अगेंस्ट न्यूजीलैंड, हम 58 रन से हार गए।
हम्म।
हमने सेकंड मैच खेला अगेंस्ट पाकिस्तान, हम मरते मरते मैच जीत गए, ठीक है।
नेट रन सुधार सकते थे हम अपने।
तो अभी ग्रुप ए में ऑस्ट्रेलिया नंबर वन पे चल रहा है, पाकिस्तान टू पे, न्यूजीलैंड तीन पे, इंडिया चार नंबर पे चल रही है और श्रीलंका पांच पे। अब इंडिया के दो मैच और बचे हैं श्रीलंकन विमेन के साथ और ऑस्ट्रेलियन विमेन के साथ। अगर आप श्रीलंका से बड़े मार्जिन से भी जीतती हैं तो मोस्ट प्रोबेबली आप फिर भी चौथे या तीसरे नंबर पे रहेंगी। इस इस ग्रुप में से दो ही आगे जाएंगे बाय द वे, जो टॉप टू टीम्स होंगी वही आगे जाएंगी सेमीफाइनल के लिए।
हम्म।
तो अगर आप जीतती भी हैं अच्छे मार्जिन से भी, माइनस वन पॉइंट टू वन अभी आपकी ये नेट रन रेट है, तो भी कितना इजाफा होगा अभी आपको पता नहीं है। आप पचास साठ रन से भी जीतती हैं तो भी ठीक है। सेकेंडली आपको ऑस्ट्रेलियन वुमेन के साथ खेलना है अभी, वो मैच आपके लिए बहुत ही टफ है, वो आप जीत पाती नहीं जीत पाती। अच्छा, अगर आप दोनों भी जीत जाती हैं अब, उसके बावजूद अगर पाकिस्तान ने हरा दिया न्यूजीलैंड को, पाकिस्तान ऑलरेडी श्रीलंका को हरा चुकी है,
हम्म।
वैसे अगर आप तीन जीत जाती हैं और लेट्स से न्यूजीलैंड ने हरा दिया पाकिस्तान को, न्यूजीलैंड भी तीन जीत जाती है, फिर नेट रन रेट पे बात आ जाएगी। तो नेट रन रेट का मामला आपका बहुत फंसा हुआ है एंड बहुत मुश्किल है आपका।
पाकिस्तान पाकिस्तान ने तीन जीत लिए फिर।
पाकिस्तान तीन नहीं जीत सकते, ऑस्ट्रेलिया को कहाँ हरा देगी वो,
हाँ ऑस्ट्रेलिया को मुश्किल है
वो न्यूजीलैंड को भी नहीं हरा पाएगी पाकिस्तान।
अच्छा न्यूजीलैंड
तो आपका आगे जाना बहुत मुश्किल है। मोस्ट प्रॉब्ली यही लग रहा है कि ग्रुप ए में से ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड ही आगे जाएंगी।
बस आपको अगर आपने श्रीलंका ऑस्ट्रेलिया को ही हराना पड़ेगा भैया। देखो आपको अगर वन और टू पर, अगर आपको टू पर फिनिश करना है, वन पर फिनिश करना है, आपको हर हालत में you have to defeat Australia.
मेन ऑस्ट्रेलिया है
जैसे मैंने पहले बोला कि अगेंस्ट द टाइड आपको जाना पड़ेगा, वेरी डिफिकल्ट जॉब, but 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 अगर जीतना, देखिए नामुमकिन तो दुबे जी कुछ नहीं होता, लेकिन मुश्किल तो है, और जब मुश्किल बड़ी होती है तभी लोगों को लगता है कि ये नामुमकिन है।
भाई, डिफिकल्ट है, नामुमकिन नहीं है, आप कर सकते हो। मुश्किल।
बट लेट्स सी, देखते हैं कि टीम आपकी, क्योंकि देखो यार पाकिस्तान से लेट्स बी ऑनेस्ट, ये आपकी जो रन रेट है ना माइनस वन टू वन, ये पॉजिटिव में होनी चाहिए थी।
हम्म।
आप वो गेम नेट रन रेट पॉजिटिव में करने के लिए
नहीं, फिर उस तरीके से देखा जाए तो भाई फील्ड भी काफी स्लो हो गई थी, इसीलिए।
सुनिए तो सही, फील्ड वील्ड घंटा स्लो हो गई थी, हमने वो मैच LIVE देखा था पूरा, और आप थे उस दिन,
हाँ, हम मैच देख रहे थे नो डाउट, उनकी बॉलिंग इतनी खराब थी, उसके बावजूद आप चार्ज नहीं कर पा रहे थे, क्यों?
आप थे, मैं वही तो कह रहा हूँ, क्यों नहीं आपका,
फील्ड बहुत स्लो थी, आपको देखना पड़ेगा,
आपने उस दिन
अरे यार आपकी इंटेंट ही
बॉल अटक के आ
मैं, अरे
नहीं थी भाई।
रही थी।
इंटेंट था नहीं, फील्ड घंटा स्लो थी, आपने मैच देखा
नहीं इंटेंट तो
नहीं
था उस दिन,
हाँ देखा था,
नहीं, आपकी इंटेंट ही नहीं थी, इंटेंट ही नहीं थी भाई,
पांच ओवर में आपके बीस रन थे, इंटेंट ही नहीं थी
इंटेंट तो
आपसे खेला ही नहीं जा रहा था, आपसे बॉल ही नहीं लग रही थी।
मारने की, खेला जा नहीं रहा था।
खैर बहुत मुश्किल है आपका, सब कुछ डिपेंड करेगा can India beat Australia in T20 women's competition, it will all come down to that.
हम यहाँ, हमने पूरा मैच देखा था यहाँ पे, field field कुछ स्लो ना हुआ था।
तो if we beat Australia we will go through, if we don't beat Australia I don't think we have a chance. पहले तो कल श्रीलंका को भी हराना है और अच्छे मार्जिन से हराना है।
हम्म।
तो ठीक है, हटा दीजिए।